देश के मुख्य मंतरी, आधर्निय शिवराज सिंग चोहां जी, देश के कृषी मंतरी, मुरैना के सानसद, आधर्निय नरीन संग तोमर जी, आधर्निय रगुपती सिंगानिय साहेब, अन्शुमन सिंगानिय साहिव, अरुन बजोरिया जी, हमारे साथ यहां उपस्तित विधायक कमलेश जाटव जी, रुस्तम सिंग जी, रगुराज सिंग कंसाना जी, हमारी जिला पंचायत की अधियक्षा, हमीर पतेल जी की बेटी, गिरराज रंडोतिया जी, समस्त हमारे यहां उपस्तित जेके टायर के परिवार के सदसिगण, आज एक नई इतिहास रची जा रही है, एक नवे सवेरे की शुरुवात की जा रही है, मैं स्वरंड करना चाहता हूँ, आज इस मंच पर, मेरे पूझ ये पिताजी का, उनका सपना था, बामोर का इंडस्टिल एरिया, मालनपूर का इंडस्टिल एरिया, एक काउंटर मैगनिट सिटी के रूप में, गौलियर और आस पास के इलाके की वृद्धी और विकास हो, दिल्ली के करीब, ये उनका सपना था, जिसके आधार पर, बामोर और मालनपूर सन 1985 में स्थापित हुई थी, और मुझे अच्छी तरह याद है, जब पहली बार ये जेके टायर का प्लांट, रगुपति सिंगानिया जी ने, बामोर के शेत्र में स्थापित किया था, और आज ये प्लांट का इतिहास, और इस प्लांट का योगदान केवल देश में नहीं, लेकिन अंतराष्ट जगत में पूरी रूप से अपना जगा और अपना महत पूर्टा इस प्लांट ने स्थापित किया, दो पैसेंजर रेडियल प्लांट हैं जेके टायर के, जिसमें से एक बामोर में स्थापित, ये विस्तारी करण की योजना एक बहुत शुप संकेत, और ये विस्तारी करण क्यूं हो पाया, शिवराज सिंग जी के नितित में, पिछले 18 वर्षों में, जिस राज्य को बिमारू टैक के रूप में देखा जाता था, उसे उभारने का काम अगर किसी ने किया है, तो हमारे मुख्यमंत्री शिवराज सिंग चोहन जी ने किया, तो जहां एक टाईगर बाहोल राज्य हमारा मद्यपदेश है, जिसका श्रे भी शिवराज सिंग जी को जाता है, तो उन्होंने ठान लिया कि टाईगर बाहोल शेत्र मद्यपदेश को एक Economic टाईगर के रूप में भी हम पूं रूप से स्तापित करेंगे. और मेहनत मशक्कत का कमाल देखिए आज वही मध्यप्रदेश जो बिमारू राज्य की गिंती में होती थी आज वही मध्यप्रदेश एक लायबिलिटी भारत के लिए नहीं लेकिन एक एसिट के रूप में भारत ये जनता पार्टी और शिवराज सिंग जी के नित्यत में पिछले वर्ष की जीडीपी स्टेट की जीडीपी 18.9 प्रतिशत की वृद्धी से बढ़ पाई आज भारत की राज्यों की शिंखला में मेरे भाई और बैनों मध्यप्रदेश एक उत्तम राज्य के रूप में उभर रहा है मध्यप्रदेश इन्वेस्टर समिट आयुजद की थी शिवराज सिंगी ने पंद्र लाग करोड उपे के अतिरिक्त निवेश का पूर्ण एक संकर्थ अनेक कंपनियों ने दी और आज जो जेके टायर का ये प्लांट रगुपति सिंगानिया जी ने जो अपने जीवन काल वी यति शोक्ति नहीं होगी अगर मैं कहूँ कि आटो मोबील सेक्टर में नहीं के वल नहीं लेकिन ओद्योक के सेक्टर में एक स्थम उन्होंने अपने जीवन काल में स्तापित किया है रिद्यक के गहराइओं से मैं उनको धन्यवाद अर्पित करना चाता हूँ सिंगान्या परिवार के साथ सिंध्या परिवार की चार पीडियों का संबंद रही है पर जो रगुपती सिंगान्या जी ने अपने जीवन काल में करके दिखाया है वो भारत के सर्वरशेष और द्योग घरानों में एक रगुपती सिंगानिया जी का घराना गिना जाता है इस प्लांट के जरीए 920 करोड उपए का निवेश किया जा रहा है कुल मिलाकर 49 लाग टायर की कपैसिटी प्रतिवर्ष की उत्पादन की है यह 70 लाग तक लिया जाएगा कुल मिलाकर इस कैंपस में 1800 करोड उपए का निवेश हो रहा है और इसी के जरीए प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रूप से उननीस हजार पांप सो हमारे शेत्र के नौजवानों को प्रत्यक्ष रूप से रोजगार के अफसर उत्पन को पाएंगे और यह शिवराज सिंग्जी की जो संकल्प है इन्वेस्ट इन मध्यपदेश इस अब डूइंग बिजनस start your business in 30 days उसी का वर्दान है कि आज एक एक कंपनी आज निवेश करने के लिए मध्यपदेश में उत्सुक है उस श्रिंकला में पहले नंबर पर ये के टायर है मैं उनको दिल के गहराईयों से धन्यवाद देना चाहता हूँ और प्रधान मंत्री जी का सोसंकल्प है अत्यवस्ता में भारत विश्वस्तर पर 2013-14 पर दसवी नंबर पर था आज पांचवी नंबर पर है और 2030 तक हम जर्मनी और जपान को भी पीछे छोड़के विश्व में तीसरे नंबर पर पहुँचेंगे उसी श्रिंकला में मज्यप्रदेश की एहम भूमिका शिवराज सिंग जी के नेत्यत में होगी और जेके टायर की इस निवेश के साथ भी एक बहुत महत्पुद महमिका भूमिका रहेगी और हमारा कद और कल दोनों इस सयोग के साथ सुरक्षित रहेगा इनी शब्दों के साथ आपका बहुत बहुत धन्यवाद जैहिंजैबाग